नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का adda247 में। जी मेरा नाम शुभम श्रीवास्तव है, मेरे साथ जुड़े हैं यहाँ पर मेरी पूरी टीम और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं भारतवर्ष में एक बहुत ही बेहतरीन वैकेंसी जिसका नाम है epfo, जो कि जिसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, जहां पर दो कैटेगरी के लिए नोटिफिकेशन आउट हुआ है। पहला आपका यहाँ पर SSA, दूसरा स्टेनो। सो आखिरकार क्या आप सभी को इस पर्टिकुलर फॉर्म को भरना चाहिए, ऐसा मन में विचार कहीं ना कहीं यहाँ पर उत्पन्न हो रहा होगा। लेकिन मेरा मानना यहाँ पर यह है कि अगर आपके लिए कोई अपॉर्चुनिटी आई है, वो भी epfo की अपॉर्चुनिटी है, सो मुझे लगता है कि आपको मिस नहीं करना चाहिए। सो गाइस, यहाँ पर आखिरकार किस तरीके से हम इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि इस एग्जाम को प्रिपेयर करने के लिए सही आपको दिशा दिखाना ये हमारा काम है। सो आज हमारे बीच यहाँ पर है Navneet sir, Vaibhav sir and Vivek sir. So guys, जानते हैं आखिरकार नवनीत सर से कि आखिरकार जो अपॉर्चुनिटी आई है, इस अपॉर्चुनिटी को अगर हम ग्रैब करने जा रहे हैं तो क्या कोई सच में चैलेंज है क्या सर?
सर चैलेंज तो कुछ नहीं है, बस चैलेंज इतना है कि इन लोग अपना माइंडसेट बना लें।
हाँ।
माइंडसेट बनाने वाला चैलेंज है सिर्फ और सिर्फ, राइट। और मैं मानता हूँ कि मैं अपने लाइव सेशन में सर हर हर बार कह रहा होता हूँ कि हम लोग हमेशा I B P S, S B I इन सारे एग्जाम्स को टारगेट कर रहे होते हैं। नो डाउट करना भी चाहिए, काफ़ी प्रतिष्ठित वैकेंसीज होती हैं ये सब।
जी जी
लेकिन कभी कभार कहते हैं ना कि आप देखते होगे कि आप हाईवे से जा रहे हो, आप जा रहे हो, आपका एक पैटर्न बन चुका है कि मुझे हाईवे से ही जाना है, हाईवे से ही जाना है, और अचानक से क्राउड आ गया तो आपको रुकना पड़ गया। और उसी मोमेंट पर आप देखते हो कि कहीं किनारे से एक छोटी सी ऐसी पतली सी सड़क गई है जो अगर आप उसको फॉलो करो तो आप अपने डेस्टिनेशन तक जल्दी पहुंच जाओगे, है ना। और हम सभी बच्चों को पता है बहुत अच्छे से कि जो हमारी डेस्टिनी है, जो डेस्टिनेशन है, वो है गवर्नमेंट जॉब। गवर्नमेंट जॉब चाहे यहाँ से मिले चाहे वहाँ से मिले, वाइट कलर जॉब है, अच्छी जॉब है, मिलनी चाहिए, राइट। तो इन्हीं सारी बातों को ध्यान में रखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि आप एसबीआई की तैयारी करते हो, आप आईबीपीएस की तैयारी करते हो, बेशक करो, लेकिन अगर epfo जैसा एक प्रतिष्ठित एग्जाम, अगर SSA जैसे आपके सामने वैकेंसी मौजूद हुई है, एक बड़े नंबर्स में वैकेंसी मौजूद हुई है, 2700 प्लस है, तो क्यों हम छोड़ें, राइट। क्योंकि एस्पिरेंट अगर आप हो, अगर आप रियल एस्पिरेंट हो तो आपको किसी भी अपॉर्चुनिटी को छोड़ना नहीं, हर एक अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करते हुए चलना है, क्योंकि अल्टीमेट हमारा गोल वही है कि हाँ हमें गवर्नमेंट जॉब चाहिए और जल्द से जल्द चाहिए। ऐसे मैं बहुत सारे सर स्टूडेंट्स को जानता हूँ जिन्होंने तैयारी करना शुरू किया था एसबीआई की, लेकिन उनका ईएसआईसी, SSO, है ना, मतलब कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम से उन्होंने हल्का सा शिफ्ट लिया और वहाँ पर उनका एग्जाम क्रैक हो गया, है ना।
जी जी। एसएससी हाँ।
तो ये चीज़ बहुत खूबसूरत होती है और आपको भी इस चीज़ को समझना होगा। अगर कोई वैकेंसी, अगर कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आई है तो उसे छोड़ना नहीं है। वैभव सर, क्या कहेंगे आप इस बारे में?
एग्जैक्टली सर, बिल्कुल सही कहा आपने। और अगर हम बात करें इसके एग्ज़ाम पैटर्न की, तो एग्ज़ाम पैटर्न भी बहुत नॉर्मल है यार। आप लोगों को जैसा कि सर ने बताया, वाकई में कहीं ना कहीं जब हम लोग वेट करते रहते कि नहीं ठीक है बल्क में आएगी, इतनी वैकेंसीज आएगी तभी हम लोगों को फिल करना है, बिल्कुल भी नहीं यार। ये आपके लिए हम लोग बहुत सारे लोग हमारे और आप में से ऐसे ही लोग होते हैं जो ये सोचते रहते हैं कि हम फॉर्म फिल करेंगे और पता चला उसमें कुछ कुछ लोग ऐसे, कुछ चुनिंदा लोग ऐसे होते हैं जो फॉर्म भरते हैं और उनका पेपर भी क्वालिफाई होता है, वो सिलेक्शन लेके बैठ जाते हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो हम बल्क में वैकेंसीज का वेट ही करते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए यार। अगर हम बात करें सर एग्जाम पैटर्न के लिए, एक बार चलते हैं उसके ऊपर।
आ, आपको अगर हम बात करें एसएसए एग्जाम पैटर्न क्या है दोस्तों, आपका है जनरल एप्टीट्यूड, ठीक है, जी, general knowledge and general awareness, quantitative ability, general English with comprehension and computer literacy. अगर हम इसकी बात करते हैं तो इसके रिगार्डिंग आपका यहाँ पे देख सकते हो कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, थर्टी थर्टी, और मार्क्स कितने हैं वन ट्वेंटी, यानी कि अच्छा खासा मार्क्स आपको दिया जा रहा है यहाँ पे। और क्वेश्चन आपके एक क्वेश्चन कितने नंबर का है तो चार नंबर का, ठीक है, यानी कि अच्छे मार्क्स आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, आप गेन कर सकते हो, ठीक है। उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे, आपका ये एसएसए का है और ये स्टेनो का एग्जाम पैटर्न है, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो आगे में हम बात करेंगे विवेक सर से, क्योंकि यहाँ पर कंप्यूटर लिटरेसी भी है, दस क्वेश्चन चालीस नंबर के, तो उसके रिगार्डिंग हम विवेक सर से बात करेंगे। विवेक सर से फिर हम वापस से मिलते हैं आपसे।
बच्चों जैसे सर ने बताया कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, और पैटर्न आपने देखा भी है कि क्या जनरल एप्टीट्यूड है, जनरल नॉलेज है, जनरल अवेयरनेस है, क्वांटिटी एबिलिटी है और जनरल इंग्लिश है और कंप्यूटर लिटरेसी है। दैट मीन्स आप जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसी में कुछ स्ट्रैटेजी बदलना होगा। कहने का मतलब है किसी एग्जाम को क्रैक करना हम चाह रहे हैं, तो पहले एग्जाम को हम लोग पढ़ते हैं कि एग्जाम क्या कहना चाह रहा है। तो अगर आप इस सिलेबस को पढ़ें तो आप जो ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रहे हैं वही सारी चीज़ें आपको कुछ चीज़ें ऐड ऑन करनी पड़ेगी। यानी कि ऐसा नहीं कि पूरा सिस्टम ही बदल गया है, जो आप चल रहे हैं जिस राह पे उसी में कुछ चीज़ें आपको ऐड ऑन होगा, फिर ये इस एग्जाम को क्रैक कर लेंगे।
जी।
तो क्यों ना करना चाहिए, अच्छी वैकेंसी है, नंबर ऑफ वैकेंसी अच्छी खासी है और जो हम कर रहे हैं उसी पे बेस्ड है ये, तो हमें यहाँ पे अप्रोच लेना चाहिए।
हम्म हम्म।
जैसे मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल लूँगा कंप्यूटर लिटरेसी के बारे में, तो ये लिटरेसी शब्द जहाँ पे लिखा रहता है दैट मीन्स वहाँ पे आपसे कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें वो एक्सपेक्ट करता है।
हम्म हम्म हम्म।
मैं यहाँ पे बात करता हूँ जैसे कि एम एस वर्ड ऑफिस में जो पार्ट होता है सर वो यहाँ पे टच हो जाता है, जहाँ पे लिटरेसी शब्द लिखा रहता है।
जी जी। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
जहाँ नॉलेज वगैरह होता है वहाँ पे आपका कंप्यूटर मेमोरी वगैरह वो ज़्यादा टच होता है।
इनपुट आउटपुट और ओके।
बिल्कुल बिल्कुल सर, तो ये है बस जो हम पढ़ रहे हैं उसी पर है, बस शब्दावली पे काम करके हम उस पर ऐड ऑन करेंगे और सेम प्रोसेस पे हम इसको कवर करेंगे सर, ये हमारे रहेगी।
बिल्कुल सर। <clears throat> देखिए किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि अगर मन बदल लो आप, है ना, मन बना लो, परिस्थिति अपने आप बदल जाती है। सो, अभी देख रहे हैं कि अभी हाल में आपके पास कोई भी अपॉर्चुनिटी अगर नहीं है, है ना, सो ये अगर एज एन अपॉर्चुनिटी आई है और मुझे लगता है कि आपका जो ज्ञान है कभी वो ज़ाया नहीं जाता है। और अगर हमसे सपोज़ जो हमने पढ़ा हुआ है वो हमको लगता है वो कभी ज़ाया नहीं जाएगा, लेकिन हाँ चीज़ों को एड ऑन करने पर विश्वास रखिए। जैसे हम एक शब्द यूज़ करेंगे स्किल्ड पर्सन, है ना, स्किल्ड पर्सन की पूछ हर जगह है। सो स्किल्ड पर्सन किसी एक इंडिविजुअल फील्ड में नहीं, आप अगर जापान पे जाएं अगर, है ना, तो अगर वहाँ की बात करी जाए तो वहाँ पर घर घर वहाँ पर आप सभी को जितने भी अगर कॉलेज डेज की बात की जाए, स्कूल डेज की बात की जाए तो वर्कशॉप दी जाती है। जैसे वहाँ के लोग अगर फ्रिज ख़राब होता है ना तो भागते नहीं है कि इंतज़ार नहीं करते मैकेनिक का, वो स्किल्ड है। उनके घर वॉशिंग मशीन ख़राब होती है ना तो भागते नहीं है। इज़ दैट क्लियर? तो आप एक से अधिक स्किल्स भी रख सकते हैं। और मैं अगर बात करूँ यहाँ पर, जैसे कि बात करिए यहाँ पर जनरल एप्टीट्यूड की, तो ये रीजनिंग का पार्ट है, जहाँ पर चूंकि conducting body, exam conducted conducting जो बॉडी है, दिस इज़ एनटीए, है ना, जिसका जो रहा है प्रीवियसली रिकॉर्ड रहा है कि एक एसएससी पैटर्न बेस्ड यहाँ पर चीज़ों को पूछना। सो यहाँ पर आपका जनरल एप्टीट्यूड में हम लोगों ने एक सेशन भी अभी किया है क्या कि रीजनिंग का सिलेबस क्या रहेगा, तो उसको आपको पढ़ लेना। बैंक का सिलेबस जो है वो तो है ही, लेकिन कुछ चीज़ जो एड ऑन हो रही है वो आपको यहाँ पर पढ़ना, और मुझे लगता है कि सीखने से सब कुछ हासिल किया जा सकता है और हम लोग उसके लिए तैयार भी हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर आ जाता है आपका क्या जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस, राइट। सो आपका जो बैंकिंग का करंट अफेयर्स अवेयरनेस है वो तो चलो आपके पास है ही, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर चीज़ें जो एड ऑन होंगी वो आपके जीएस के पार्ट से होंगी, तो उसको भी आपको आप सीख सकते हो। मेरा मानना है कि मनुष्य यहाँ पर जो चाह ले वो सीख सकता है। फिर यहाँ पर बात आती है क्वांटिटेटिव एबिलिटी की, तो यहाँ पर क्वांटिटेटिव एबिलिटी की बात की जाए तो नवनीत सर ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे। सर एक बार प्लीज़ गाइड करें।
अभी अ, अभी जब ये वीडियो आप देख रहे थे तो इससे पहले भी मैं एक सेशन ले चुका हूँ जिसमें कि मैंने मैथमेटिक्स का, हाँ, मैथमेटिक्स का सिलेबस डिस्कस कर रखा है उसमें, है ना। तो उसमें आप लोग देख लेना, मैंने हर एक टॉपिक को काफ़ी क्लियर वे में मैंने मेंशन किया हुआ है कि क्या-क्या पूछे जा सकते हैं टॉपिक। और जैसा कि अभी आपको शुभम सर ने बताया कि एनटीए ये बॉडी है जो ऑर्गेनाइज कर रही है, तो इनका कहीं ना कहीं मानना ये है, देखो हाँ एक इंपॉर्टेंट बात हम आपको बता दें कि अभी भी हम लोग हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि सिलेबस यही होगा, ठीक है।
हम्म।
और हमारी जो टीम है adda247 की, वो लगातार आर एन डी कर रही है, वो लगातार EPFO से हाँ कांटेक्ट में है, वो लगातार उनसे डिस्कशन हो रहा है और उनसे रिक्वेस्ट की जा रही है कि बहुत जल्द, मतलब जितनी जल्दी हो सके आप सिलेबस को डिक्लेयर करो, एक्यूरेसी के साथ डिक्लेयर करो, जिससे कि हम अपने बच्चों को इन्फॉर्म कर सकें, ठीक है।
इनफैक्ट सर बात भी करने की कोशिश कर रही हूँ।
लेकिन जो एक पॉसिबिलिटी, जो एक अनुमान लगाया जा रहा है कि सिलेबस क्या हो सकता है, उस हिसाब से हम आपको बताएं कि मैथमेटिक्स में जो अर्थमेटिक्स है वो तो सब जगह सेम है। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि मैथमेटिक्स का कोई धर्म नहीं होता, कोई जाति नहीं होती, हर जगह सेम ही आ रहा है, ठीक है। लेकिन कुछ चैप्टर्स ऐड ऑन हो गए हैं, जैसे कि आप देखो एडवांस की बात कर लें, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, है ना, अलजेब्रा, चांसेस ये हैं कि इतने हाई लेवल में नहीं पूछे जाएंगे, बट अगर एक या दो क्वेश्चन भी आ गए तो आप कह सकते हो ना सर हमें पढ़ाई नहीं गया था। तो सेफर साइड में आपको हर एक चीज़ बताई जा रही होगी। एडवांस के टॉपिक्स अगर ट्रिग्नोमेट्री है, ज्योमेट्री है, अलजेब्रा है, तो उसकी वर्कशॉप आपको यूट्यूब पे दी जा रही होगी, क्लासेस दी जा रही होंगी। और जो नॉर्मल बैंकिंग का पार्ट है, यानी कि सिंप्लीफिकेशन, क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटीज़, है ना, और साथ में आप देखोगे नंबर सीरीज, ये सारी की सारी बातें भी आपको उसी सेशन में, यानी कि अपने मैथमेटिक्स के सेशंस में हम आपको बता रहे होंगे। अर्थमेटिक के हर एक टॉपिक को आपको समझाया जा रहा होगा, एसएससी और बैंकिंग को दोनों को साथ में रखते हुए, जैसे कि कोई भी चीज़ आपसे छूटे ना, ठीक है। और जैसे ही सिलेबस हमें हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ अपडेट किया जाएगा, उसी मोमेंट पर हम आपके साथ अपडेट कर देंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि आने वाले समय में N R A C T भी आने वाला है, जिसकी रूपरेखा कुछ ऐसे ही देखने को मिलेगी, है ना, जहां पर रीजनिंग भी वर्बल, नॉन वर्बल, बैंकिंग और एसएससी को मिक्स करके, और मैथमेटिक्स में भी सारी चीज़ें ऐसे ही थोड़ा सा एडवांस और है ना जो हमारा अर्थमेटिक है उसको मिक्स करके N R A C T के दौरान भी यही चीज़ें देखने को मिलेगी। तो आप कह सकते हो ये जो एग्जाम है ना, ये आपके लिए ट्रायल गेम हो गया है, है ना। यहाँ पर आप थोड़ा सा अगर फोकस्ड हो गए तो आप अभी से अपने आप को प्रिपेयर कर लोगे कि आने वाले समय में अगर N R A C T आता भी है तो भी आपको कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ेगा। आप आराम से जो भी एग्जाम्स उसके अंडर में होंगे, आप आराम से उन एग्जाम्स को भी क्वालिफाई कर पाओगे। अ, विवेक सर,
सब कुछ तो क्लियर हो गया, सर ने बता ही दिया। एक छोटा सा बता दूंगा, जैसे ये पैटर्न नया पैटर्न है, इससे पहले जो एग्ज़ाम हो रहा था, अभी रिसेंटली एसएससी ने एक नए पैटर्न पे एग्ज़ाम लिया था। एसएससी अभी जो एग्ज़ाम हुआ था सर सीजीएल का नए पैटर्न में एग्ज़ाम हुआ था, तो वहाँ पे एक्सपेक्टेशन नहीं बन पा रहा था कि कैसा क्वेश्चन आएगा।
करेक्ट करेक्ट।
सर फर्स्ट टाइम एसएससी में कंप्यूटर ऐड हुआ था, मैंने सीजीएल बैच में क्लासेस लिए था, तो वहाँ पे हम प्रीवियस एसएससी के एग्ज़ाम को देख के एजम्पशन लेके क्वेश्चंस वगैरह सेट किए और जो सीजीएल का स्टैंडर्ड हो तो उसी हिसाब से हम लोग क्वेश्चन वहाँ पे बनाए और कहीं ना कहीं वो चीज़ काम भी कर गया सर। अच्छे सारे बच्चे वहाँ मार्क्स भी लाए। ये सीजीएल का रिपोर्ट है। तो कहने का मतलब है अगर किसी तरह का नया चेंजेस आता है तो हम लोग उस पर काम करते हैं और उसी अकॉर्डिंग आप लोग कंटेंट वहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। और ये रहा पूरा अगर बिल्कुल
कल से हम लोग की सर क्लासेस शुरू होंगी
मतलब ये
क्ला
मंडे से।
आ, मतलब मतलब कहने का यहाँ पर ये है कि आ, आपको पता है कि adda247 हमेशा इनिशिएटिव लेता है।
मंडे से क्लासेस के शेड्यूल,
आ, आपके कोई भी जिसे आप चाहते हैं कि नहीं यार मुझे ये काम करना है, सो हमेशा हम आपके साथ रहते हैं, ठीक है। बहुत नहीं बहुत सारे लोग एक क्वेरी आई थी कि सर एसएससी की क्लासेस क्या हमें अवेल हो सकती हैं। सो ये जो इनिशिएटिव लिया है हमारी टीम ने मिल करके कि यार हम इसको यूट्यूब में आप सभी लोगों को बिल्कुल यहाँ पर पढ़ाएंगे, ठीक है।
करेक्ट।
सो क्या है आपकी क्लासेस के timing and all, so timing note कर लीजिए आप लोग प्लीज़, ठीक है।
आप टाइमिंग्स नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, है ना,
सो देखिए यहाँ पर कंप्यूटर, ठीक है, हाँ, सो इसका जो टाइमिंग है प्लीज़ आप लोग नोट डाउन कर लीजिए थ्री पी एम, क्योंकि याद रखिएगा दस क्वेश्चन का जो वेटेज है चालीस मार्क्स है, ठीक है।
क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है कंप्यूटर भी। यूट्यूब
क्योंकि अगर बात करें यहाँ पर नेक्स्ट तो थोड़ा सा सीक्वेंस दिखाते हैं सर, ऐसा हो जाएगा?
सर ऐसे ही आया हुआ है तो फिर अच्छा अच्छा
अरे नहीं नहीं कर देंगे वो। तीन बजे ही हो गया, ठीक है, एक बार देख लेते हैं सर।
हाँ सारे सीक्वेंसेस
हाँ चलो अब अब चलिए सर पीछे, पहले तीन बजे रोकिए गाड़ी, चलिए ये तीन बजे यहाँ पर कंप्यूटर है, ठीक है। उसके बाद फिर हम जब आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमारा फोर पी एम रीजनिंग, ठीक है, फोर पी एम यहाँ पर रीजनिंग है। चूँकि आज के स्टूडेंट की अगर ये डिमांड है तो शुभम श्रीवास्तव काम करेगा उसमें, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम चलते हैं पीछे सर, यहाँ पर ये फोर थर्टी यहाँ पर EPFO SSA। हम शुरुआत कर रहे हैं यहाँ से, आपको बताने की कोशिश करें कि हम धीरे धीरे शुरुआत करें, एकदम से नहीं कि यार पूरा सर सरदर्द हो गया, ठीक है। सो आधे आधे घंटे मुझे लगता है कि अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे, फिर आगे चल के एक एक घंटे में इसको करेंगे, ठीक है।
कर दिया जाएगा बिल्कुल।
और इसी के साथ साथ यहाँ पर देखा जाए तो ये आपका फाइव पी एम हमारे प्यारे सबके नवनीत सर, ठीक है।
अरे शुक्रिया सर।
सो, ये जो यूट्यूब की क्लासेस है, I think कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। आप कहेंगे सर संडे में भी आप कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोगों के साथ जुड़े हुए हैं, पीछे कर दो, संडे में भी आप हमारे साथ पीछे की तरह हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हुए हैं और संडे में पूरी टीम आपके साथ यहाँ पर जुड़ी हुई है, इसीलिए केवल मेरे दोस्तों कि आप सभी लोगों को जहाँ ज़रूरत है हम वहाँ पर हाजिर हैं। एनीवेज ये हमारे कुछ पर्टिकुलर क्लासेस हैं, कुछ हमारी क्लासेस हैं और हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। ये वो बाई मिस्टेक आ गया था सर। <laughs> सो ये है EPFO SSA, यहाँ पर वैभव सर की क्लास का टाइम है यहाँ पर शायद, अच्छा वो भी है, अच्छा वो सर भी है यहाँ पर, ठीक है।
नहीं वो भी हैं सर, वो भी हैं।
सो जीएस चूँकि यहाँ पर किसी एक, क्योंकि एक सब्जेक्ट उसमें नहीं है, कई सब्जेक्ट्स हैं, तो हमारे वैभव सर भी हैं वहाँ पे और हमारे यहाँ पर क्या साइंस वाले गुरुजी भी हैं यहाँ पर, ठीक है।
साइंस
सो चलिए, तो I think ये था हमारा यूट्यूब का पर्टिकुलर यहाँ पर एक शेड्यूल। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आपको लगता है कि नहीं सर डेडिकेटेडली हमको सर रोज़ाना पढ़ना है सर, आ, कोई भी दिन मिस नहीं करना है, सो उसके लिए भी आप लोगों के लिए हम लेकर के आए हैं, हमारा ये बैच है जहाँ पर आपको इसमें इनरोल कराना होगा। वो तो वाई टी क्लासेस हम दे रहे हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए हम वहाँ पर हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी हम हैं वो लोग जो डेडिकेटेडली स्लॉट के साथ पढ़ना चाहते हैं। ये देखिए बैच आपके सामने है, टारगेट EPFO और social security assistant SSA, right. और यहाँ पर देखिए ये जो बैच है आपका, इस इस बैच को आप adda247 की ऐप में जाकर इनरोल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया हुआ है, ओके। और यहाँ पर ये टेस्ट सीरीज़ वगैरह भी देखिए आ गई है, तो इसको भी आप जाकर के यहाँ पर इनरोल करके एक बार देख सकते हैं किस किस तरह का यहाँ पर पेपर पूछा जा रहा है, ठीक है। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप हमारे विजिट करिए, वहीं पर आपको इस पर्टिकुलर बैच को खरीदने का एक डिस्काउंट कोड भी मिल जाएगा, ठीक है। इस टेस्ट सीरीज़ को इनरोल करने का डिस्काउंट कोड भी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आ, कल से, यानी कि मंडे से मज़ा आने वाला है और काफ़ी दमदार सेशंस रहने वाले हैं। सारे फैकल्टीज़ अपने कंटेंट को यहाँ पर रेडी कर रहे हैं। I hope कि संडे है, आज यही इसी में निकल जाएगा पूरा दिन, ठीक है, कोई नहीं।
हो जाएगा करेक्ट है।
सो रेगुलर बने रहिए adda247 के साथ। सर जॉब यहाँ पर लेनी है, मतलब लेनी है।
लेनी है।
So thank you so much, have a good day.